नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि ऐसा कहा जाता है कि Japan एक ऐसा देश है जो कि वर्तमान में नहीं बल्कि फ्यूचर में जीता है, क्योंकि Japan की टेक्नोलॉजी दुनिया के दूसरे देशों के मुकाबले कई गुना आगे है। इस कारण से Japan वर्तमान में ना जी करके फ्यूचर में जीता है। दोस्तों, जहां पर दुनिया के दूसरे देशों में भूख लगने पर इंसानों को फ्रिज के पास जाना पड़ता है, तो वहीं पर Japan ने अपने देश में ऐसा फ्रिज बनाया है जो कि खुद इंसानों के पास चल करके आता है और इस बात को भी बताता है कि इस समय फ्रिज के अंदर कौन-कौन सी चीज़ें मौजूद है। दोस्तों, अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे Japan के कुछ ऐसे ही अनोखे और रोचक तथ्यों के बारे में जो कि आप लोगों को काफ़ी सरप्राइज कर देंगे। इसीलिए आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और हाँ, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। नंबर एक, दोस्तों आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि Japan के लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट में यात्रा करते समय झपकी लेना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, लेकिन झपकी लेते समय उनकी गर्दन एक दूसरे के ऊपर गिरती रहती है। इसी को ध्यान में रखते हुए Japan के अंदर चिन स्टिक और पब्लिक हेलमेट का आविष्कार किया गया। दोस्तों, चिन स्टिक एक ऐसी चीज़ होती है जो कि अपने आप में काफ़ी अनोखी है। दोस्तों, इस स्टिक को गर्दन के नीचे लगा करके कोई भी इंसान खड़े हो करके आराम से झपकी ले सकता है और साथ ही साथ पब्लिक हेलमेट एक ऐसा हेलमेट होता है जिसे कोई भी इंसान शीशे या आसपास की चीज़ों पर चिपका करके आराम से बैठ करके नींद ले सकता है, जिससे उसकी गर्दन किसी के ऊपर नहीं गिरती और वो आराम से अपनी नींद को एंजॉय कर पाता है। नंबर दो, एयर कंडीशन पैंट। दोस्तों, कहा था ना कि Japan वर्तमान में नहीं बल्कि फ्यूचर में जीता है। दोस्तों, Japan के अंदर ऐसी पैंटें भी मिलती हैं जिनके अंदर एक छोटा सा फैन लगा होता है और गर्मी लगने पर अगर आप लोग उसे चालू कर लेते हैं तो वो आपको अंदर से हवा देता है, जिसके कारण से आप लोग अंदर से ठंडक महसूस करेंगे। नंबर तीन, प्राइवेसी स्कार्फ। दोस्तों, अगर सार्वजनिक जगहों पर बैठ करके आप लोग अपने लैपटॉप को यूज़ करते हैं और कोई ऐसा काम करते हैं जिससे आपको ये डर रहता है कि कोई दूसरा आदमी आपकी चीज़ों को देख सकता है, तब आप लोग इस प्राइवेसी स्कार्फ को यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों, इसे यूज़ करने के बाद आप लोग अपने किसी भी पर्सनल काम को कर सकते हैं और कोई भी आपको नहीं देखेगा। लेकिन एक बात ध्यान रखिए कि अगर आप लोग इसे पब्लिक प्लेस में यूज़ करते हैं तो आप लोग अपने आप में एक चलते फिरते कार्टून जरूर लगेंगे। नंबर चार, दोस्तों आप लोग Japan के इस आविष्कार के बारे में क्या कहना चाहेंगे? दोस्तों, ये एक ऐसा आविष्कार है जिसे आप लोग अगर एक बार लगा लेते हैं तो निश्चिंत होकर के खाना खा सकते हैं, क्योंकि इसे लगाने के बाद आपके खाने में कोई भी बाल नहीं गिरेगा।
नंबर पाँच, अम्ब्रेला टाई। दोस्तों, अम्ब्रेला टाई एक ऐसी टाई होती है जो टाई कम अम्ब्रेला माना जाता है और इसको Japan में उस दिन लगा के जाने की इजाज़त होती है जब वहाँ के लोगों को ऐसा लगता है कि आज बारिश की संभावना है, जिसके कारण से अगर बारिश होती है तो लोग इस टाई को अम्ब्रेला की तरह यूज़ कर लेते हैं। नंबर छः, रेन अम्ब्रेला। दोस्तों, आप सब लोगों ने बारिश से बचने वाले छाते तो ज़रूर देखे होंगे, लेकिन ये Japan का बेहद ही खास और अनोखा छाता है जिसमें आपके ऊपर से तो क्या साइड से और अगल बगल से भी एक बूंद पानी की नहीं गिर सकती। दोस्तों, इसीलिए कहा जाता है कि Japan अपने देश में दुनिया के अन्य देशों के मुकाबले कई गुना आगे सोचता है। दोस्तों, आप लोगों का इस अनोखे छाते के बारे में क्या सोचना है, प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। दोस्तों, आपका एक लाइक हमें ऐसी ही अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेट करता है, इसीलिए अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।